हलो वरिबडी, स्वागत है आपका आज के सभाकस विडियो टुटियोरियल में आज के सभाकस विडियो टुटियोरियल में हम प्रक्टिस करेंगे small friends negative component के हमारे सबसे आखरी formula minus 1 की minus 1 की value को rod पर apply करने के लिए आपको formula apply करना पड़ेगा minus 5 plus 4 तो चलिए हम कुछ calculations करके देखते हैं हमारा सबसे पहला calculation है 6 minus 1 minus 1 तो आपने सबसे पहले 6 को apply किया अब आपको करना है minus 1 minus 1 आप directly कर सकते हैं अब आपको वापस minus 1 करना है जिसके लिए आप small friends negative component के formula को apply करेंगे minus 5 plus 4 इस तरह आपका answer आता है 4 आपका next calculation है 8 minus 3 minus 1 तो सबसे पहले आपने rod पे 8 set किया जिसका आप directly put कर सकते हैं अब आपको करना है minus 3 minus 3 directly हो सकता है अब आपको करना है minus 1 जिसके लिए आपको small friends negative component के formula को apply करना पड़ेगा minus 5 plus 4 आपका answer है 4 आपका next calculation है 3 2 minus 1 5 तो सबसे पहले आपने किया 3 अब आपको करना है 2 जिसके लिए आप small friends positive component का formula apply करेंगे plus 5 minus 3 अब आपको करना है minus 1 जिसके लिए आप small friends negative component का formula apply करेंगे minus 5 plus 4 अब आपको करना है 5 जिसको आप directly कर सकते हैं आपका answer है 9 आपका next calculation है 6 minus 1 minus 1 2 तो सबसे पहले आपने किया 6 अब आपको करना है minus 1 जिसको आप directly कर सकते हैं अब आपको वापस minus 1 करना है जिसके लिए आपके पास values नहीं है इसलिए आप small friends negative component के formula को apply करेंगे minus 5 plus 4 अब आपको करना है 2 2 के लिए आपको small friends positive component के formula को apply करना पड़ेगा plus 5 minus 3 आपका answer है 6 तो देखा आपने किस तरह से आप small friends negative component की मदद से minus 1 की value को abacus rod पर put कर सकते हैं अब इसी formula की हम practice करते है student abacus में अब हम practice करेंगे small friends में minus 1 की value को put करना हमारा सबसे पहला sum है 2 plus 3 minus 1 तो rod पर सबसे पहले हमने set किया this is 2 अब हमें चाहिए 3 जिसके लिए हमने formula put किया plus 5 minus 2 अब हमें चाहिए minus 1 जिसके लिए हमने formula लगाया minus 5 plus 4 हमारा answer है 4 now clean your abacus हमारी next sum है 43 plus 2 minus 1 तो rod पर सबसे पहले हमने set किया 43 10th sum ने लिया 40 और 1 से लिया 3 this is 43 अब हमें चाहिए 2 जिसके लिए हमने formula लगाया plus 5 minus 3 अब हमें चाहिए minus 1 जिसके लिए हमारा formula है minus 5 plus 4 हमारा answer है 44 now clean your abacus हमारा next sum है 35 minus 1 plus 9 minus 5 तो rod पर minus 1 अब हमें चाहिए minus 5 जिसके लिए हमारा formula है minus 10 plus 5 हमारा answer है 38 I hope student abacus पर आप minus 1 की value को put करना सीग गए प्रभुर्वार्वार्वार्वाम